हावे रिडक्शन करता सभाव रिडक्शन करता सभाव ये नीटनो वैरी इनपोर्टन टॉपिक वेगोज अन्याथी एक जग्याए एक कन्फूजन अने कॉंट्रावर्सियल क्वेस्टन जनरेट थाई छे आपके टोपिक नो धियांथी लण कर्वानू पैल्ला तो रिडक्शन करता सभाव ये शून तो रिडक्शन करता ये जे बिजानुर्डक्शन करेश आन्याथ Speed transcendation पामे तो धाट हलेज कर चैंया खुबत शक्रीय अने प्रबल रिडेक्षन करता सभाउधर आवे छे तो वाई इटीस सो सामाटे आवु ता आलकली धातु तत्वो जे छे तो तेमनी बहियतम कक्षान इलेक्ट्रोन ये समरचना सू छे NS1 छे एडले S कक्षाक माँ एकज इलेक्ट्रोन छे जे एलोको सरड ताथी घुमावी ने M plus 1 मोनोवेलेंट जे आयन जे छे तरतत बनावी दे परेन आमे एलोको खुबत सक्रिय छे अवे एलोको आई इलेक्ट्रोन घुमावे अने M plus आयन बनावे इलेक्ट्रोन घुमावी एटले ओक्सिडेशन पामवाने प्रबड वुती अने ओक्सिडेशन पामवी एटले रिडेक्षन करता सबाव आम समू 1 ना तत्व आलकली धातु तत्व खुबत सक्रिय अने प्रबड रिडेक्षन करता सबाव धरावे छे आजे प्रबर रिडेक्षन करता सभाव चे तेना related true औने false नो statement पुछाई सके समु 1 औने समु 2 नहीं जो वाद करिये तो रिडेक्षन करता सभाव समु 2 ना तत्वो जे छे आलकलाइन अर्थ तत्वो तत्वो तेओ पन 2 इलेक्टोन गुमावी ने M प्लस 2 डाइवेलेंट आयन बनावानी प्रबर रुती धरावे तो एलो कोपन समु 2 ना तत्वो पन सुछे ए रिडेक्षन करता सभाव धरावे तेवो पन रिडेक्शन करता सभाव दरावे परन्दु समु एक ने बैमा प्रवर रिडेक्शन करता सभाव कोनो तो ते समु एक नो सा माटे करनके समु एक नी आयनिकरण एंथाल्पी ओची आयनिकरण एंथाल्पी ओची एक इलेक्टोन गुमावानी व्रुती प्रबड धन आयन बनावानी ओक्सिडेशन पामवानी इलेक्टोन गुमावानी व्रुती समु एक नी बे करता वदारे परिन आमें समु एक ना तत्वो सरड ताथी ओक्सिडेशन पामी ने मोनोवेलेंट आयन बनावे छे माटे तयमनो reduction करता सभाव वदारे एलोको नो रिडक्षन करता सभाव एक करता केवो छे ओचो छे, परन्तु एलोको पन ब्य इलेक्ट्रोन गुमावीन हम्मेसा एम प्लस टु आयन स्वरूपे जुआ मड़े, एटले ओक्सिदेशन पामवा नी पन एलोको प्रबल रूत्ती धरावे, एक करता ओचो पन द्यार having tendency to get oxidized, माटे तेओ पन रिडक्षन करता सभाव दरावे, परन्तु समु एक करता ओचो, हवे समु एकना रिडक्षन करता सभावनी वाद करिये दा वायू अवस्थामा गैसे स्टेटमा लिथियम थी सीजियम तरफ जाईये, तेम पर्माणवीय कद वत्तु जाई, एटले आयनेकरण एंथाल्पी गट्टी जाई, तो इलेक्टोन डूर करिने धन आयन बनावानी सरडता वत्ती जाई, ओक्सिडेशन पामवानी व्रुती वत्ती जाई, परिन आमें रिडक्षन करता सभाव वत्तो जाई, माटे वायू अवस्थामा लिथियम जे छे, तो ते निर बेरी केरफोल, इन गैसिय स्टेट वायू अवस्थामा, परन्तु जियारे जलियम अध्यम निवात आवे, तो जलियम अध्यम माँ जे छे, तो ते रिडक्षन करता सभाव वनो ट्रेंड कईक आहो जुआ मडे छे, जे माँ लिथियम थी सीजियम तरफ जे, तो रिडक्ष पोटेंशियल ना वेल्यू काईक आवा जुआ मडे छे, अने ओक्षिडेशन पोटेंशियल ना वेल्यू काईक आवा जुआ मडे छे, इटले जलियम अध्यम माँ ओक्षिडेशन पोटेंशियल एकोना हाइस छे, तो तो लिथियम ना हाइस्ट ओक्षिडेशन पोटेंश लुएस जुआ मड़े माटे जलियम अध्यम मी जो वाद करिये आपडे तो जलियम अध्यम मा जे रिडेक्शन करता सब आउशे ते कहीं क आर इते नो अशे लिथियम is a strongest reducing agent and sodium is a weakest reducing agent very most important question खासकार जी राखवाने वारम वार पुछाता question आछे कि जलियम अध्यम मा और समू एक मा प्रबर reduction करता सबाव कोण धरावे तो ते लिथियम अने निरबर reduction करता सबाव कोण धरावे तो ते छे sodium तो आ पॉइंट खास याद राखवान अब आपणने question एम था इसर जलियम अध्यम मा आ ट्रेंड सा माटे जुआ मारे तो जलियम अध्यम मा जी electrode potential जे छे विद्यूद्रू potential जे छे तो तेनो आधार कोना पड़छे total enthalpy फेरफार पड़छे अन्य आ टोटल enthalpy फेरफार ए सबलिमेशन enthalpy, आयोनाइजेशन enthalpy अन्य हाइड्रेशन enthalpy नो समेशन छे इटले लिथियम थी सीजियम तरफ जाइए तो तेमा आई enthalpy फेरफार जो चेंज थाई तो ते विद्यूद्रू potential पर यह डेफिनेटली असर कर से अन्य परीणा में जलियम अधियम मां oxidation potential, reduction potential और विद्यूद्रू potential जेचे तेना normal trend आपणने जोई शका तो नथी परीणामे जलियम अधियम मां आपणने reduction करता सभाव मां abnormal behavior इरregular trend जुआ मडे माटे जहारे आपणने reduction करता सभाव जलियम अधियम मां पूछवाम आवे तो लिथियम जे छे तो ते strongest reducing agent छे, sodium ए weakest reducing agent छे अन्ने trend ने आपणने आ रिते पन लखी सक्किये के lithium is greater than sodium, पछी potassium, rubidium and cesium तो आपणने क्या आ trend पूछाए एक्जाम मां का आपणने आ trend पूछाए आपणने compulsory आवडवो जोई है most important question आपणने खास कार जी राखवान आप एमा थी कोई पण एक trend तमने competitive ने एक्जाम मां पूछाए तो एक आरजी राखवान समुबेनी जो वाद करिये तो समुबेना तत्वो इवायू अवस्थामा होई के जलियम अध्यम मा होई तो बेरेलियम थी बेरियम तरफ जता इलेक्टोन गुमावानी ओक्सिडेशन पामवानी व्रुतिक्रमश सूथ दि जाए छे वत्ति जाए माटे रिड़क्शन करता सभाव सूथ हाई क्रमश वत है तो बेरेलियम जे छे तो ते बेरेलियम ए निरबर रिड़क्शन करता सभाव दर आवे जारे बेरियम ए प्रबर रिड़क्शन करता सभाव दर आवसे हवे, फ्लेम टेस्ट जने जियोद कसोटी और जने समु एकना और समु बेना ततव ने कनफोमिट्री टेस्ट परक कसोटी पण कहीज़़़ शकाई specially chloride shard ने जर बंसन बर्नर नी oxidizing flame मा आपड़े heat करिये खास करिने याद राखवान oxidizing flame बिकोज यहनू temperature high होई पराबर reduce जे flame होई जे orange color नी flame होई reduce flame होई तेनू temperature एटलू high नथी होतु कि जे electron एकसाइट करवा माटे sufficient होई माटे ज्यारे समू एक ना तत्वो और तेमना salt ने ज्यारे बंसन बर्नर नी oxidizing flame जे blue flame होई तेमा heat करवा मावे तो त्यारे तत्वो नी बाहियतम कक्षाना जे electron जे छे तो ते धरा अवस्था जेनेज ground state भुमिगत अवस्था और stable electronic state के वै तेमा थी तेओ excited state एटले unstable उत्तेजी दवस्था माँ जाए by absorption of particular energy परन्तु आजी उत्तेजी दवस्था छे तो ते के वी छे unstable छे अस्थाई छे पर एटले आमें immediately excited electron will come back to their original position अने during such comeback procedure they will emit some kind of extra energy in form of electromagnetic radiation के जे visible region मा पराबर fall थाई अने ते जे particular जोज छे तैने विस्था कलर आपे छे जेना बेस पाथी आपड़ा समूँ एकना तत्वने आपड़ा identify करी शक्ये छे तो this is actually the mechanism पराबर आलकली धात्वर तेमना salt लीठा बंसन बर्नर नी जुत्म ने ऑक्सिडाइजिंग जुत्मा मुईका बाहिया तम कक्षानी electron धरा अवस्थामा स्थाई अवस्थामा थी उत्तेजित अवस्थामा एनर्जी नूँ एब्जर्प्शन करीने गिया उत्तेजित अवस्था अस थाई छे माटे तेओ पोतानी मुडभूत अवस्थामा पाचा फरे अनर्जी नूडभूत अवस्थामा जेरे पाचा फरे छे त्यारे तेओ वधारानी उर्जा छे तेने इलेक्ट्रमेगनेटिक रेडियेशन ना फर्म मा एलोको इमिट करे छे अने जे विजिबल रिजियन मा फॉल थाई पर इन आमे एक जियोज जे छे तेने कैरेक्टरिस्टिक रंग आपे अने येना बेसपर्थी सम्मू एक औने सम्मू बेना तत्वों नी परक्थे ही सके तो ते कीरम जिलान जने क्रिमजन रेड के वाई सोडियम पीडो यलो जने गोल्डन यलो पन के वाई सोनेरी पीडो पोटेशियम न रंग वायोलेट और जामली रंग छे रुबीडियम एलाल जामली एटले के रेड वायोलेट कलर आपे सीजियम ए वादडी और ब्ल्यू क तेमा समू एकना तत्व माँ पोटेशियम औने सिजियम जे तप्रकाश विद्युत कोस्त माँ फोटो इलेक्टिक सेल माँ सोलर सेल मा इलेक्टोड तरीके विद्युत्रू तरीके उप्योगी छे तो ते खास याद राखवानू के नीचे नामाथी समू एकना कहया तत्वा फोटो इलेक्ट्रिक सेल मां इलेक्टोड तरीके उप्योगी छे तो ते पोटेशियम अने सिजियम तम नेलोको कलर पुछे ना कलर पठी पर्टिक्वेलर एलिमेंट आइडेंटिफाई करवन थाए के नीचे नामाती समु एकनू कोई तत्व कीरम जी लाल कलर नी जिवत कसोटी आपे चे तो तो ते इस लिथियम और बीजो क्वेश्चा नहीं विरीते पुछाए के समु एकनू सोडियम तत्व एजिवत कसोटी मा कोई कारेक्टरिस्टिक कलर आपसे तो ते इस गोल्डन येलो नीचे नामाती समु एकनू कोई तत्व एफोटो एलेक्टरिक स्याल मा उप्योगी जे धाट इस पोटेशियम अने सिजियम राबर्चे लिथियम नी आयन इकरण एन्थाल्पी घणी उची होवाने कारणे फोटो एलेक्टरिक स्याल मा उप्योगी न थी आपड़े लास्ट रिविजन लेक्षर मा लॉन करियू समु बेना प्रथम बे तत्व जे छे खास इन्पोर्टन, that is also important one कि समु नीचे नामा थी समु बेनो कई तत्व जियोद कसोटी दर्शावतू न थी तो समु बेना बेरेलियम अने मेग्नेशियम तो ए तत्वने आयन इकरण एन्थाल्पी उची होवाने कारणे ते बंसन बर्ना नी जो ऑक्सिडाइजिंग फ्लेम छे that is not sufficient to excite the electron यह भाहेतम कक्षान इलेक्ट्रोन ने एक्साइट करवा माटे sufficient न थी पर इन आमें बेरेलियम अने मेग्नेशियम जियोद कसोटी दर्शावता न थी important बन calcium इन्थ जेवी लाल आपे brick rate कलर, strontium कीरम जिलाल आपे lithium उने strontium नो रंग सेम छे, त्यार पाची barium छे ते apple green इलाके आची लीली कलर नी जो अत बतावे, जे radium जे छे तो ते कीरम जिलाल कलर आपसे आपने प्राबर जेने crimson कलर पन कई शक्याए तो अहिया थी color ना बेस पर आपणने question आउसे कि कहुँ तत्व कहा प्रकार नी जे जोच छे ते दर्शावसे अने कहुँ element जोच कसोटी दर्शावतू नथी, सा माटे जोच कसोटी दर्शावतू नथी, तो ते आपणे खासी याद राखवानी थाई त्यार बात, अगेन, एमसी किने important question के आलकली धातो नी जे परक छे तेना माटे के flame टेस्ट जोच कसोटी दर्शावतू थाई जोच प्रकाश मेती, अने atomic absorption spectroscopy जेने परमाणवी आउशोशन बनपठ दर्शी कई सकाय तेना उप्योग करिये छे तो परक कसोटी जे छे, तो ते इनी कही टेस्ट छे, it's a qualitative, औने सांद्रता नक्की करवा माटे, that is quantitative quantitative, तो परक माटे flame कसोटी ने उप्योग थाई छे, ने सांद्रता नक्की करवा माटे quantitative test माटे, आपड़े flame photometry अने atomic absorption spectroscopy जेने EAS थरीक ये पन उडखाय छे, तो आपण आपड़े याद राख मने क्यालकली धातू, औने सांद्रता नक्की करवा माटे नीचे नामादी कोणों उप्योग थे, पैलाज ओप्षन flame test अशेने, आपड़े पैलाज ओप्षन परच क्लिक करशू, पण आपड़े त्यारे question ने ध्यान्थी सांद्रता पुईचू छे, quantitative test छे, quantitative माटे तो flame photometry अने atomic absorption spectroscopy, परख qualitative purpose जो पूछाए, परख पूछाए तो त्यारे आपड़े answer सू करवानों छे, flame test करवानों छे हवे photoelectric effect, जेने photoelectric असर पण केवाई, बधिज आलकली धात्व, except lithium photoelectric असर जे छे ते दर्शावे छे, तो पैलाज MCQ पूछाए, कि नीचे नामाथी कईू आलकली धात्व ये photoelectric असर दर्शावतू न थी, तो ते छे लिथियम सिवाई ना आलकली धात्व तत्व photoelectric दर्शावे छे, point number one, MCQ पूछाण, second point photoelectric असर इटले सुँ, तो जेरे photon धरावतू प्रकास नू कीरण जे छे, आकृतिमा दर्शावे भूछे, photon धरावतू प्रकास नू कीरण ने, जेरे धातूनी सपाटी पर आपणे आपात करिये छे, तो धात धातूनी सपाटी पर रहेला electron जे छे, तेना माँ सिफ्ट ठाई छे, परावर, E is equal to H into V, या E जे छे तो तो ते आपात फोटन नी उर्जा छे, अवे आपात फोटन नी उर्जा करता, photoelectric असर माटे नी condition, that is important MCQ for need point of view, अवे आपात प्रकास, जे आपात फोटन जे छे तेनी उर्जा, ए धातूनी धातूना जे पर्माणू जे छे, तेना आए निकरन एंथाल्पी करता वधारे होई, बराबर, तो त्यारे धातूनी सपाटी पर थी electron सु थाई छे, दूर थाई छे, अने धातूनी सपाटी पर जे धातूनी सपाटी पर थी electron, इजेक्ट थाई, तेने फोटो इलेक्टोन कहेवाई, और आ जे फोटो इलेक्टोननी जे उर्जा जे छे, पराबर, जेने इडेस संगना वड़े दर्सावेली छे, तो तेनी उर्जा इ आपात फोटोननी उर्जा करता डेफिनेटली केभी अची अशे आम फोटो इलेक्ट्रिक असर नटसेल सूछे के ज़्यारे फोटोन दरावता प्रकास ना किरण ने धातुनी सपाटी पर आपात करवामा आवे तो धातुनी सपाटी द्वार आ फोटोननु एब्जोप्शन थाई अने ए जे उर्जा जे थे धातुनी सपाटी प पड़े जेने फोटो इलेक्ट्रोन केवाए ए फोटो इलेक्ट्रोननी उर्जा जे छे एडेस जे छे तो ते आपात फोटोननी उर्जा करता ओछी होई अने आ जे असर छे तेने सु केवाम आवे छे फोटो इलेक्ट्रिक असर केवाम आवे छे फोटो इलेक्ट्रिक असर माटे नी आ कंडिशन नीट नो very important question अत्यार सुधी पुछायो नथी परन्तु definitely जो कोई सारू पेपर सेट करे बराबर अने एकदम logical question पूछे तो photoelectric असर जे चे तेना भी इस पर ती आ question आवे लिथियम समूनू प्रथम तत्व जे चे तो ते लिथियम photoelectric असर दर्शावतु नतिकाराण के तेमा condition number one satisfied नथी थती एमा जे लिथियम चे तेनी आयन इकरण enthalpy गणी वदारे चे माटे परीण आमे जे आपात photon जे चे तो that is not able to eject the electron from the surface of the lithium एडले लिथियम नी सपाटी पर्थी इलेक्ट्रोन इजेक करवा माटे ए efficient नति माटे group one नू लिथियम एलिमेंट जे चे प्रथम तत्व लिथियम जे चे तो ते photoelectric असर दर्शावतु नति तो photoelectric असर समु एक माथी कौण नी दर्शावे लिथियम नर्थी दर्शावतु समु ननियत अत्व photoelectric असर दर्शावे photoelectric असर दर्शावा माटे कई condition होवी जरूरी तो आपात प्रकास नी जे उर्जा जे छे तो ते धातुनी आईनिकर एंथाल्पी करता वधारे होवी ज अन second thing के जे photoelectron छे तेनी उर्जा ए आपात प्रकास नी उर्जा करता केवी होवी जे ओच ही होवी जे तो त्यारे आपाने photoelectric असर जोवा माडे लिथियम एटला माटे नी दर्शावे because incident photon नी जे energy छे तेना करता लिथियम नी ionization energy वधारे छे परिण आमे incident photon नी energy ए लिथिय इलेक्टर ने इजेक करवा माटे sufficient होती न थी that's why lithium is not exhibiting the photoelectric effect तो आपने खास याद राखवानू आलकली धातू माँ potassium अने cesium नो उप्योग photoelectric solar cell माँ थाई ते माँ खास करीने कोनो उप्योग थाई छे सिजियम समूनू छेलू तत्व सिजियम तेनी ion एकरण enthalpy उची छे न वधारे कदने कारणे तो ते photoelectric cell माँ solar cell माँ खास उप्योगी छे समू बैना जे तत्वो जे छे तो तेनी ion एकरण enthalpy समू एक करता के वी छे वधारे होवाने कारणे समू बैना तत्वो जे छे तो ते photoelectric असर दर्शावता नथी तो अहीं आपने photoelectric असर जोई अहीं आपने flame test पन जोई अने एनी साथे आपने reduction करता सभाव पन जोई तो आटला point आपने neat point of view जोई है तो section C मा आनना बेसपरती घणा बता सारा question ओलेडी पुछाई चुके ला छे और एवा आ topic एवा छे जे माथी definitely आपने question पुछावाने सोयसोट अका सक्याता छे तो वीडियो ने ध्यांती लर्न करता जवानू उन साथे साथे आज इ study material छे तेनू PDF पन सेंड करीश तो PDF पन ध्यांती माचे करवानू तो आपने topic जी छे ते definitely आपने शौट आउट थेई जोसे